प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि गणित में अभी हम लोग बारह नंबर चैप्टर जो है पढ़ाई कर रहे हैं और आज इस चैप्टर का लास्ट क्लास होने वाला है। और देख सकते हैं कि आज आपका नौ नंबर क्लास है, इससे पहले आठ क्लास ऑलरेडी हो चुका है। बारह दशमलव तीन आज हम लोग पूरा कंप्लीट करने वाले हैं और फिर अगले क्लास में इस चैप्टर से रिलेटेड सारे के सारे जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को पढ़ाई करेंगे। तो आज आप लोग जो कुछ छः क्वेश्चन देखने वाले हैं एंड काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, बारह दशमलव तीन का सारा का सारा क्वेश्चन होने वाला है। तो आप लोग ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा और पेड कोर्स से संबंधित अगर आप लोगों को कोई जानकारी लेना हो तो आप इस नंबर पर कॉल करके हमसे जानकारी ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। और मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर आप लोग अभी तक L G R study app download नहीं किए हैं तो डाऊनलोड कर लीजिएगा। इस ऐप में आपको सभी विषय का जो है वी वी आई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, V V S objective question का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test बिल्कुल फ्री में आपको इस ऐप पर मिल जाएगा। तो ये ऐप जरूर डाऊनलोड कर लीजिएगा और इस ऐप पर तो आपका पेड कोर्स चल ही रहा है, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाऊनलोड कर लीजिए या प्ले स्टोर से भी डाऊनलोड कर सकते हैं। शुरू करेंगे और यहाँ पर आपका जो है दस नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट हो गया था, तो आज ग्यारह नंबर क्वेश्चन से क्या करेंगे हम लोग, आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या है देखिए, एक वर्गाकार रुमाल, ये जो ए बी सी डी आप देख रहे हैं ये एक वर्ग के जैसा रुमाल है, ऐसा इस क्वेश्चन में बोला गया। इस रुमाल पर नौ कितने, तो नौ वृत्ताकार डिजाइन बने हैं, देख सकते हैं, एक दो तीन और तीन तिया नौ, जिसमें से प्रत्येक की त्रिज्या सात सी एम है। मतलब एक वृत्त का त्रिज्या है सात सी एम, एक वृत्त का त्रिज्या कितना है, सात सी एम है। आप आकृति में देख सकते हैं। रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये रुमाल का डिजाइन है। इस ये जो वृत्ताकार डिजाइन बना हुआ है इसमें से सभी सॉरी एक कहा जाए तो वृत्त का जो त्रिज्या है वो सात सी एम है। इसका त्रिज्या अगर देखा जाए तो यहाँ से यहाँ तक हम इसका त्रिज्या मानेंगे, ठीक है, ये मानेंगे त्रिज्या हम, तो इसका त्रिज्या सात सी एम है। और इस स्थिति में बस केवल आपको वृत्त का त्रिज्या दे दिया गया है और इसी के आधार पर आपको रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल निकालना है। देखिए पूरा रुमाल ए बी सी डी वर्ग है और इस वर्ग में ध्यान से देखिएगा तो शेष भाग कौन बच रहा है, तो ये वाला जो भाग खाली स्थान जहाँ पर गोलाकार यानी कि वृत्ताकार डिजाइन नहीं है उसका क्षेत्रफल आपको निकालना है। इस वाले ये जितने भी जगह खाली आपको दिखाई दे रहे हैं इस सबका क्षेत्रफल आपको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे क्षेत्रफल वो समझिए। हम क्या करेंगे, पहले पूरे वर्ग का क्षेत्रफल क्या कर लेंगे, निकाल लेंगे। पूरे वर्ग के क्षेत्रफल में से हम इस नौ वृत्त का क्षेत्रफल क्या कर देंगे, घटा देंगे। पूरे वर्ग के क्षेत्रफल में से नौ वृत्त का क्षेत्रफल घटा दीजिएगा तो शेष भाग बच जाएगा। आप ऐसे समझ लीजिए, पूरे रुमाल में से आप इस नौ वृत्त को काट करके हटा दीजिए, इस नौ वृत्त को काट करके क्या कर दीजिए, हटा दीजिए, तो जो भाग बच जाएगा वही तो ये शेष भाग बचेगा और इसी का तो क्षेत्रफल आपको क्या करना है, निकालना है। तो पूरे वर्ग के क्षेत्रफल में से नौ वृत्त का क्षेत्रफल घटाना होगा हमें। तो हम देख रहे हैं कि वृत्त का तो त्रिज्या दिया हुआ है सात सीएम, तो एक वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, उसको नौ से गुना कर देंगे तो नौ वृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो वृत्त का क्षेत्रफल तो निकाल सकते हैं हम बहुत ही आसान से, लेकिन वर्ग जो है ए बी सी डी वर्ग, इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए प्यारे बच्चों आपको वर्ग का भुजा पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए आ, कि यहाँ से यहाँ तक, यानी कि वर्ग है तो सब भुजा बराबर ही होगा, तो कोई एक भुजा आपको पता होना चाहिए, जो कि क्वेश्चन में डायरेक्ट नहीं दिया गया है। तो हम पहले इस वर्ग का भुजा पता करेंगे, ठीक है। तो आइए देखिएगा कैसे हम वर्ग का भुजा जो है पता कर आ, कर पाते हैं। सीधी सीधी बात है, आप देख लीजिए। ये क्या है प्यारे बच्चों, ये आपका एक वृत्त का केंद्र है, मान लीजिए एक वृत्त का क्या है, ये केंद्र है। तो ये केंद्र है तो यहाँ से यहाँ तक क्या होगा, इसका त्रिज्या होगा। तो ये सात सी एम हुआ, क्योंकि त्रिज्या बोला है क्वेश्चन में सात सी एम। फिर यहाँ से यहाँ तक क्या होगा सर, ये भी सात सी एम होगा। फिर अगर देखा जाए तो इस वृत्त का भी यही हाल होगा, यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, एक त्रिज्या होगा, तो ये सात सी एम। फिर यहाँ से यहाँ भी क्या कहलाएगा, त्रिज्या कहलाएगा, तो ये भी सात सी एम। और ये वाला देख सकते हैं, ये भी होगा प्यारे बच्चों सात सी एम एंड ये भी सात सी एम होगा। अब आप देख सकते हैं कि डी से सी जो है ना भुजा है एक वर्ग का, तो आप ही बताइए कि डी से लेकर के सी तक वर्ग का जो भुजा है इसका कुल लंबाई कितना होगा। तो देख लीजिए कितना सात है, डी से लेकर सी तक में कितना सात है, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि बयालीस सी एम जो है ना रुमाल या फिर उसको वर्ग कह लीजिए, वर्ग का भुजा है। यहाँ से यहाँ तक कितना सी एम है, बयालीस सी एम। कुछ समझ में आया, ये बयालीस सी एम है इस वर्ग का भुजा। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन में जो दिया गया है वो दिया गया था कौन चीज़, तो जो आपका वृत्त है उसका त्रिज्या, उसी के मदद से आपने वर्ग का भुजा निकाल लिया। अब आपका काम हो जाएगा आसान, आसान ही नहीं बहुत ही आसान हो जाएगा। चलिए अब हम क्या करेंगे, अब कुछ नहीं करना है, आप पहले वर्ग का क्षेत्रफल निकाल लीजिए और फिर नौ रुमाल का क्षेत्र, नौ डिजाइन का क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा, घटा दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हल करने के लिए क्या करते हैं, चलते हैं। तो हल करने के लिए जब जाएंगे तो सबसे पहले जो दिया गया है वही लिखेंगे, लिखेंगे दिया गया है। क्या दिया गया है, तो आपको त्रिज्या दिया गया वृत्त का, सीधा लिख देते हैं वृत्त का त्रिज्या, त्रिज्या यानी कि आर आपको दिया गया है सात सी एम। अगर त्रिज्या सात सी एम है तो बताइए इसीलिए वर्ग A B C D, A B C D का भुजा कितना होगा, तो बोलेंगे वर्ग ए बी सी डी का जो भुजा है ना प्यारे बच्चों, चूँकि यहाँ छः त्रिज्या मिला करके यहाँ पर क्या बन रहा है, एक भुजा का निर्माण हो रहा है, तो इसीलिए हम छः गुने सात लिखेंगे। छः गुने सात यानी कि बयालीस सी एम, कितना सी एम, बयालीस सी एम आपको वर्ग का भुजा मिल गया। तो आपको वृत्त का त्रिज्या भी मिल गया और वर्ग का भुजा भी मिल गया। तो अब आप कुछ भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, वर्ग का क्षेत्रफल ही निकालते हैं। तो लिखेंगे इसीलिए वर्ग ए बी सी डी, वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल, वर्ग ए बी सी डी का क्या निकालेंगे प्यारे बच्चों, हम क्षेत्रफल निकालेंगे। तो देखिएगा वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, सिंपल सी बात है। वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, क्या होता है, भुजा स्क्वायर होता है। वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र है जो भुजा स्क्वायर होता है। और यहाँ पर भुजा आपको मिला हुआ है बयालीस, तो बयालीस का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। बयालीस का स्क्वायर यानी कि बयालीस गुने बयालीस आपको यहाँ पर करना होगा। और बयालीस का स्क्वायर आपको याद होना चाहिए, सत्रह सौ चौंसठ होता है। कितना होता है, सत्रह सौ चौंसठ। अगर आपको याद ना हो तो आप क्या करेंगे, बयालीस गुने बयालीस कीजिएगा तो आपको बयालीस का स्क्वायर सत्रह सौ चौंसठ जो है मिल जाएगा। तो ये इतना सी एम स्क्वायर हो गया वर्ग का क्षेत्रफल। अब हम क्या करेंगे, नौ वृत्त जो है ना उसका हम क्षेत्रफल निकालेंगे। तो लिखेंगे एवं नौ वृत्त का, नौ वृत्त का क्षेत्रफल, नौ वृत्त का क्या निकालने जा रहे हैं प्यारे बच्चों, हम क्षेत्रफल निकालने जा रहे हैं। चूँकि आप जानते हैं एक वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर होता है, एक वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो नौ वृत्त का क्षेत्रफल निकालना है तो उसको नौ से गुना कर दीजिए। अब क्वेश्चन में पाई का मान कुछ भी नहीं बोला था तो हम बाईस बट्टा सात लिखेंगे। त्रिज्या सात सी एम था तो सात गुने सात लिखेंगे और फिर गुना में नौ लिख देंगे। तो चलिए देखिए, एक सात से एक सात कट जाएगा तो क्या बचा आपका यहाँ पर जो है बाईस और गुने सात नमा तिरसठ, नौ सत्ते कितना होता है, तो नौ सत्ते होगा तिरसठ। तो यहाँ पर हम क्या कर लेंगे, तिरसठ लिख देंगे। यानी कि अब तिरसठ को बाईस से गुना करना है, तिरसठ को गुना करना होगा बाईस से, इसमें जोड़ घटाव ही है, बाकी कुछ नहीं है। देखिए तीन दूना क्या होगा सर, छः, और छः दूना क्या होगा, बारह होगा। फिर तीन दूना छः और छः दूना क्या होगा, फिर बारह होगा। तो ये हो जाएगा आपका छः, दो दो चार, दो एक तीन, और ये हो जाएगा तेरह सौ कितना, तो छियासी। अच्छा तेरह सौ चौंसठ, एक मिनट रुक जाइए, यहाँ पर गड़बड़ हो रहा है, क्या गड़बड़ देखिए, तीन दूना यहाँ पर क्या होगा, ये छः होगा, तो दो लिख दिया हमने, छः होगा, ठीक है। अब देखिए ठीक है, छः छः यहाँ हो जाएगा एंड छः दो ये आपका आठ होगा, छः दो कितना होगा, आठ होगा, दो एक तीन और ये तो बिल्कुल तेरह सौ छियासी यहाँ पर आपका होगा, तेरह सौ छियासी सी एम स्क्वायर। अब क्या करना है सो समझने की कोशिश कीजिए। अब आप नौ वृत्त का क्षेत्रफल निकाल चुके हैं, पूरे वर्ग का क्षेत्रफल निकाल चुके हैं, इसीलिए अब आपको क्या निकालना है, रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो लिखेंगे इसीलिए रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल बराबर, तो बताइए रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करना होगा, तो वर्ग के क्षेत्रफल में से नौ वृत्त का क्षेत्रफल घटाना होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल, वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल और माइनस नौ वृत्त का क्षेत्रफल, नौ वृत्त का क्षेत्रफल, नौ वृत्त का क्षेत्रफल उसमें से घटाएंगे। तो वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल अभी देखे थे आप लोग कितना आया था, सत्रह सौ चौंसठ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सत्रह सौ चौंसठ और इसमें से घटाना है तेरह सौ छियासी, तेरह सौ छियासी घटाना है तो घटाइए।
चौदह में से छः जाएगा तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आठ होगा, ठीक है। फिर ये बच गया आपका पाँच, इधर से लेंगे तो पंद्रह में से आठ जाएगा तो सात होगा, और ये ये बच गया आपका कितना, तो छः बचा, छः में से तीन घटाएंगे तो ये तीन होगा, और एक में से तो एक आपका कैंसिल ही हो जाएगा, तो तीन सौ अठहत्तर सी एम स्क्वायर आपका फाइनल क्या होगा, आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम बढ़ेंगे आगे, ग्यारह के बाद देखेंगे हम लोग प्यारे बच्चों बारह नंबर क्वेश्चन, बिल्कुल सिंपल है। अगर आपको हल्का भी भारी लग रहा हो तो आप शुरू से अंत तक देखिए, आराम से आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन क्या है बारह नंबर में, आकृति बारह दशमलव तीस में यही है आकृति बारह दशमलव तीस, ये आप याद रखिए। ओ ए सी बी, देखिए ओ ए सी बी मतलब ये पूरा, ये पूरा का बात किया जा रहा है, पूरा का, ठीक है। ये पूरा जो है आ, वो ओ आ, केंद्र ओ और त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सी एम वाले एक वृत्त का चतुर्थांश है। ये है केंद्र और त्रिज्या है इसका तीन दशमलव पाँच सी एम वाला एक चतुर्थांश है, ये वृत्त का चतुर्थांश है। यदि ओ डी बराबर दो सी एम है तो निम्नलिखित के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पहला चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना, दूसरा छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। देखिए हम क्या करेंगे, इसमें बोला कि ये जो है एक चतुर्थांश है और इस चतुर्थांश का त्रिज्या है तीन दशमलव पाँच सी एम। तो त्रिज्या जो है देखिए प्यारे बच्चों, ये ओ से लेकर के बी तक जो है ये त्रिज्या कहलाएगा, ओ से डी त्रिज्या नहीं कहलाएगा। हाँ, फिर ओ से लेकर के ए त्रिज्या कहलाएगा, लेकिन ओ से डी त्रिज्या जो है नहीं कहलाएगा। अब समझिए कि क्या होगा। तो <clears throat> ये त्रिज्या जो है ये आपका त्रिज्या कहलाएगा, ये वाला कितना, बी से लेके ओ तक तीन दशमलव पाँच सी एम, तीन दशमलव पाँच सी एम जो है ये है त्रिज्या आपका, ऐसा आपको समझना है। और क्वेश्चन में एक चीज़ और भी दिया है, ओ डी, ओ डी दिया है दो सी एम, तो ये ओ डी आपका दो सी एम हम यहाँ पर लिख देते हैं। बस क्वेश्चन में इतना ही दिया गया है। और आपको फिर क्या बोला गया है, दो चीज़ निकालने के लिए बोला है। पहला है चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल, मतलब इस वाले चतुर्थांश का आपको क्षेत्रफल निकालने के लिए बोला है। तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना तो बिल्कुल ही क्या है, आसान है। देखिए कैसे, छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के टाइम पर भी हम आपको बताएंगे कि क्या करना है। जब हम हल करने के लिए जाएंगे प्यारे बच्चों, तो सबसे पहले जो यहाँ पर आपको त्रिज्या वगैरह दिया गया है, आप हमेशा देखिए फिगर में हमने लिख दिया है तो अलग से लिखने की कोई ज़रूरत जो है नहीं है। यहाँ पर त्रिज्या हमने फिगर में लिख दिया है।
तो डायरेक्ट हम उसका क्षेत्रफल निकालेंगे। इसके पहला क्वेश्चन में क्या करना है, आपको चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल निकालना है। चतुर्थांश ओ ए सी बी का आपको निकालना है क्षेत्रफल। चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्या निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है। तो भाई साहब आप लोग चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना जानते हैं। वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र हम आप लोगों को बता चुके हैं। पूरे वृत्त के क्षेत्रफल को चार से भाग दे दीजिए, वही चतुर्थांश का क्षेत्रफल होगा। तो आप सभी जानते हैं पूरे वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, इसको चार से भाग दे दीजिए, हो गया चतुर्थांश का क्षेत्रफल। अब हम क्या करेंगे, हल्का पीछे आ जाते हैं बराबर लेकर के। आप लोगों को आगे जगह रहेगा तो आप आगे आगे ही क्या कीजिएगा, बनाइएगा। यहाँ पर रखेंगे मान, पाई का मान प्यारे बच्चों आपको बाईस बट्टा सात लेना है, क्योंकि क्वेश्चन में कुछ बोला नहीं है। आर तीन दशमलव पाँच है, आप देख सकते हैं तीन दशमलव पाँच है, तो आपको तीन दशमलव पाँच और गुने तीन दशमलव पाँच यहाँ पर लिखना है। अब बट्टे में जो चार है ना, इसको चार बट्टा एक कर देते हैं फिलहाल, ठीक है। और अब आप यहाँ पर देखिए कि हम कर क्या रहे हैं। जो बाईस बट्टा सात है उसको आप सेम टू सेम बाईस बट्टा सात लिख लीजिए। फिर क्या करना है, इसमें से दशमलव हटा दीजिए तो ये पैंतीस बट्टा दस हो जाएगा। पैंतीस बट्टा कितना होगा प्यारे बच्चों, दस होगा। एंड फिर क्या होगा, ये पैंतीस तीन दशमलव पाँच भी पैंतीस बट्टा क्या होगा, दस हो जाएगा। और फिर चार बट्टा एक देख रहे हैं, जब मेन बट्टा ख़त्म करेंगे तो ये गुना में बदलेगा, तो एक चला जाएगा ऊपर और चार आ जाएगा नीचे। अब यहाँ पर जितना भी काटने उटने का प्रोसेस है आप कर लीजिए। काटिएगा तो क्या होगा देखिए, काट तो बहुत ही ज़्यादा सकता है। देखिए पाँच दूना दस और पाँच सत्ते पैंतीस कटा, फिर पाँच दूना दस और फिर पाँच सत्ते पैंतीस आप काट सकते हैं, फिर एक सात से एक सात को काट सकते हैं। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आ, ये जो दो है, इस दो से बाईस को भाग करेंगे तो कितना होगा, ग्यारह होगा। अब यहाँ पर सब कुछ काटने उठने के बाद आप देखिए कि ऊपर में आपको क्या बच रहा है और नीचे में क्या बच रहा है। तो ऊपर में बचा ग्यारह गुने सात और नीचे में बचा चार दूना आठ, देख रहे हैं कि नहीं। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, आ, बिल्कुल ठीक ही है, दशमलव के रूप में लिखेंगे तो <clears throat> देखिए यहाँ पर सिंपल सी बात है। यहाँ पर अगर आप लिखना चाहे तो क्या लिख सकते हैं, ऊपर में क्या बचा ग्यारह और सात बचा, तो ग्यारह सत्ते कितना होगा सतहत्तर, और बट्टे नीचे में क्या होगा तो चार दूना आठ होगा, तो सतहत्तर बट्टे आठ हुआ। हल्का इसको और हम साफ से लिख देते हैं ताकि आप लोगों को समझने में दिक्कत ना हो।
यहाँ पर हम सतहत्तर बट्टा क्या करेंगे, आठ लिखेंगे। सतहत्तर बट्टा आठ कहाँ से आया वो आप लोग समझने पर ज़्यादा फोकस कीजिए। ये आप देख रहे हैं ऊपर में ग्यारह सत्ते सतहत्तर और चार दूना आठ होगा नीचे में। अब सतहत्तर को आप आठ से भाग दीजिए तो आठ नमा जानते हैं बहत्तर होता है, हुआ बहत्तर। सतहत्तर में से आप बहत्तर घटाएंगे छः मिलेगा, दशमलव लेकर के छः पर जीरो लीजिएगा तो साठ होगा, और साठ में आठ से भाग दीजिएगा तो आठ छक्के अड़तालीस होगा, आठ छक्के कितना होगा अड़तालीस। तो आप बताइए आठ छक्के जो अड़तालीस हुआ तो फिर से दो बचा, दो पर जीरो डालेंगे तो बीस, और दो आठ दूना फिर से क्या होगा सर सोलह होगा, चार बचा, चार पर ये जीरो डालिएगा तो चालीस होगा और आठ पंचे चालीस होगा। इतना सी एम स्क्वायर हो गया जो आपका चतुर्थांश का क्षेत्रफल है वो। आ, वैसे भी आप सतहत्तर में आठ से भाग दे लीजिएगा, आपको यही यहाँ पर मिलने वाला है। हम भाग ना करके हम आपको केवल बता दिए कि ऐसे ऐसे आप भाग करेंगे। अब देखिए प्यारे बच्चों कि ये जो छायांकित भाग है, ये जो डिजाइन है, इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। तो इसका क्षेत्रफल निकालने का मैं फंडा आपको बताता हूँ। इस क्वेश्चन में यही छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए ही बोला है दो नंबर क्वेश्चन में। तो आप क्या कीजिए, ये जो चतुर्थांश है, इस चतुर्थांश के क्षेत्रफल में से इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दीजिए तो ये डिजाइन का क्षेत्रफल बच जाएगा। तो अच्छी बात यह है कि आप चतुर्थांश का क्षेत्रफल पहले ही निकाल चुके हैं, पूरे चतुर्थांश का, ये नौ दशमलव छः सौ पच्चीस। तो हम क्या करना चाहते हैं, ये जो त्रिभुज दिख रहा है, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर मुझे मिल जाए तो हम आराम से छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। और इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना बहुत बड़ी बात नहीं है। ये त्रिभुज बी ओ डी जो है, बी ओ डी त्रिभुज का क्षेत्रफल आप आराम से निकाल सकते हैं, क्योंकि इसका आधार तीन दशमलव पाँच सी एम है और ऊंचाई दो सी एम आपको दिया हुआ है। देख सकते हैं आधार और ऊंचाई यहाँ पर आपको मिला हुआ है, तो इसीलिए हम इस त्रिभुज का क्षेत्रफल आराम से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो लिखेंगे, अब पहला क्वेश्चन बन गया, अब दूसरा क्वेश्चन के लिए काम आ, काम कर रहे हैं। लिखेंगे अब त्रिभुज बी ओ डी का क्षेत्रफल, बी ओ डी का क्षेत्रफल, तो बताइए भाई साहब त्रिभुज का क्षेत्रफल ही निकालने जा रहे हैं। अब चूंकि समकोण त्रिभुज था तो इसीलिए इसका फॉर्मूला एक बट्टा दो गुने आधार और गुने ऊंचाई से हम निकाल सकते हैं। अब आप बताइए एक बट्टा दो तो एक बट्टा दो ही रखेंगे, ठीक है। आधार उसका क्या है देख सकते हैं क्वेश्चन में, बी ओ, बी से ओ जो रेखा गई है तीन दशमलव पाँच सी एम, यही आधार है, और ओ डी जो है वो ऊंचाई है, तो बी ओ आधार हुआ और ऊंचाई ओ डी हुआ। अब आप एक बट्टा दो लिख दीजिए। बी ओ का मान तीन दशमलव पाँच था तो आप तीन दशमलव पाँच लिख देंगे, और ओ डी का जो मान है आप बताइए कितना था, सर दो सी एम था, तो हम यहाँ पर दो लिख देंगे। अब क्या होगा कि इस दो से ये दो कट जाएगा, आपको बच गया प्यारे बच्चों तीन दशमलव पाँच सी एम स्क्वायर। त्रिभुज का क्षेत्रफल मिल गया आपको। अब दूसरा क्वेश्चन जो था अब उसका आंसर आप आराम से निकाल सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन में आपको छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए बोला गया था। छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो बताइए छायांकित भाग का क्षेत्रफल आप कैसे निकाल पाएंगे। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए अभी जस्ट हम बोले थे कि चतुर्थांश के क्षेत्रफल में से त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दीजिए। तो लिखेंगे चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल, क्योंकि उसका नाम ओ ए सी बी ही था, तो लिखेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर चतुर्थांश, चतुर्थांश किसका, तो ओ ए सी बी, चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल, ओ ए सी बी का क्षेत्रफल, और इसमें से माइनस करेंगे त्रिभुज बी ओ डी का क्षेत्रफल, त्रिभुज बी ओ डी का क्षेत्रफल, बस आपको आंसर जो है मिल जाएगा। तो देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना निकाले थे, नौ दशमलव छः दो पाँच, तो यहाँ पर हम नौ दशमलव छः दो पाँच लिखेंगे और माइनस तीन दशमलव पाँच लिखेंगे, घटाइए आप। तो देखिए ये दो पाँच जो है वो दो पाँच सेम टू सेम रहेगा, लेकिन इस छः में से ये पाँच घटाइएगा तो एक मिलेगा, फिर दशमलव है तो दशमलव, नौ में से तीन घटाइएगा तो छः मिलेगा, यानी कि छः दशमलव एक दो पाँच सी एम स्क्वायर आपका फाइनल क्या होगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दूसरा जो नंबर क्वेश्चन है उसके पहला और दूसरा दोनों का आंसर आपने क्या कर लिया प्यारे बच्चों, निकाल लिया है बारह नंबर क्वेश्चन के लिए। अब हम भरेंगे प्यारे बच्चों तेरह नंबर क्वेश्चन के लिए, जो कि बिल्कुल ही ये क्वेश्चन उससे भी बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, समझने का कोशिश कीजिएगा। क्या पूछ रहा है, आकृति बारह दशमलव तीन एक में एक चतुर्थांश ओ पी बी क्यू के अंतर्गत एक वर्ग ओ ए बी सी बना हुआ है। ये पूरा वृत्त का चतुर्थांश है और इसके अंदर में एक वर्ग बना हुआ है, ऐसा बोला गया। यदि ओ ए बराबर बीस सी एम है केवल ओ से ए का दूरी ये वाला आपको 20 cm दिया गया है, ठीक है। ये आपको कितना दिया गया है, 20 cm दिया गया है। तो आपको छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, यानी कि ये वाला भाग जो है इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है और पाई का जो मान इसने बोला है वही मान आपको रखना चाहिए। तो चलिए देखते हैं कैसे आप इसको सॉल्व कर पाएंगे। सिंपल सा काम करना होगा, देखिएगा। इस वाले छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पूरे चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। आप पूरे चतुर्थांश के क्षेत्रफल में से इस वर्ग का क्षेत्रफल घटा देंगे। तो दो काम पहले मुझे करना होगा, पहले इस चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना होगा और फिर वर्ग का क्षेत्रफल निकालना होगा और फिर चतुर्थांश के क्षेत्रफल में से वर्ग का क्षेत्रफल घटा देना होगा। अब प्यारे बच्चों, हम सोच रहे हैं कि चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकाला जाए, लेकिन चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालने के लिए त्रिज्या होना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि इस क्वेश्चन में दिया नहीं है। केवल वर्ग का एक भुजा दिया हुआ है ओ ए, ठीक है, ये 20 cm है ऐसा क्वेश्चन में बोला गया है, ठीक है। तो भाई साहब ये है वर्ग, और अगर आप जानते हैं तो आपको पता होगा कि वर्ग का सभी भुजा समान लंबाई का होता। अगर ये 20 cm है तो ये ए बी भुजा भी 20 cm का होगा। ए बी भुजा भी कितना cm का होगा, 20 cm का। तो इस दो भुजा के हेल्प से हम क्या करेंगे, सो देखिए आप बताइए कि ये ओ से अगर बी मैं खींचता हूँ तो ये क्या है, ये क्या है। पहला बात ये वर्ग का विकर्ण है, दूसरा बात यह चतुर्थांश का त्रिज्या भी है। ये त्रिज्या है, किसका त्रिज्या है, तो चतुर्थांश का, क्योंकि देखिए ये केंद्र है और केंद्र से ये परिधि पर बी बिंदु है, परिधि तक जा रहा है, तो ये त्रिज्या भी है। एंड तीसरी बात आप ध्यान से देखिएगा तो ये त्रिभुज बन रहा है, उसमें भी समकोण त्रिभुज, ये क्या बन रहा है, समकोण त्रिभुज बन रहा है। तो समकोण त्रिभुज वाला कंसेप्ट यूज करके हम क्या करेंगे, देखिए आप ये समकोण त्रिभुज बन रहा है, यहाँ पर 90 डिग्री का कोण आपको दिखाई देगा। अब आप बताइए, आधार आपको 20 cm मिला, ऊंचाई 20 cm मिला, तो इस समकोण त्रिभुज का कर्ण तो आप आराम से निकाल लीजिएगा। और यही कर्ण लाल वाला लाइन बी से ओ तक जो गया है, जो त्रिज्या है त्रिज्यखंड का, ये निकालना पड़ेगा, तब जाके हमें चतुर्थांश का क्षेत्रफल जो है मिल पाएगा। तो देखिए यहाँ पर सीधी सीधी बात है, क्या होगा यहाँ पर समझने का कोशिश कीजिएगा। जब हम हल करने के लिए जाएंगे प्यारे बच्चों, तो जो यहाँ पर चीज़ें हैं पहले उसके अंदर जो है हम लोग देखेंगे, समझने का काम करेंगे।
यहाँ पर ये जो चतुर्थांश का त्रिज्या है वो हम निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या करना होगा, लिखेंगे त्रिभुज या फिर समकोण त्रिभुज लिखते हैं, क्योंकि ये समकोण त्रिभुज है और यहाँ पर समकोण बन रहा है, आपको देखने में आ रहा होगा ये बन रहा है समकोण। तो समकोण 90 डिग्री के सामने में कर्ण होगा, तो लिखेंगे समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी ओ में हम क्या करने वाले हैं, तो ओ बी निकालने वाले हैं, या फिर इसको बी ओ बोल दीजिए, बी ओ निकालने वाले हैं। तो बी ओ है कर्ण। कर्ण निकालने के लिए प्यारे बच्चों लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर करना होता है। तो लंब क्या है, ए बी है लंब, ए बी क्या है, लंब है, इसका स्क्वायर करेंगे और जोड़ आधार का स्क्वायर करेंगे तो आधार ए ओ है, इसका क्या करना होगा, स्क्वायर करना होगा। तो आइए अब देखिएगा कि कैसे आपको ओ बी यहाँ पर जो है, सॉरी बी ओ बोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ये कैसे मिलेगा। सिंपल बात है, ये ए बी और ए ओ दोनों का मान 20 है, तो यहाँ पर 20 का स्क्वायर और प्लस आपको 20 का स्क्वायर करना होगा। तो फिर क्या होगा यहाँ पर समझिएगा, सीधी सीधी बात है। आप अगर यहाँ पर 20 का स्क्वायर कीजिएगा तो क्या होगा बताइए, तो 20 का जो स्क्वायर है वो हो जाएगा आपका 400, 400 होगा, तो लिख लीजिए दो दूना चार, चार सौ होगा, और इस 20 का स्क्वायर भी 400 होगा। अब आप यहाँ पर आराम से त्रिज्या निकाल सकते हैं। एक मिनट रुक जाओ, जोड़ दीजिए रूट चार सौ, चार सौ कितना हो जाएगा, आठ सौ हो जाएगा। ये रूट कितना होगा प्यारे बच्चों, आठ सौ हो जाएगा। एंड चार चार सौ आठ सौ। अब आप रूट आठ सौ का मान बताइए कितना होगा, तो बीस, बीस से चार सौ और दूना आठ सौ। देखिए हम इस आठ सौ को क्या लिख सकते हैं, इस आठ सौ को लिख सकते हैं बीस गुने बीस, तो बीस बीस अंदर चार सौ और दूना आठ सौ। इसका मतलब है कि बी ओ जो यहाँ पर आपको मिल रहा है कितना मिलेगा, वो मिलेगा प्यारे बच्चों डबल बीस में से एक बीस बाहर आएगा और रूट के अंदर दो बच जाएगा, ये इतना सी एम, ठीक है। बी ओ बराबर इतना सी एम जो है आपका क्या होगा, तो ये हो जाएगा, मतलब क्या कहते हैं इसको, आपका त्रिज्या। ये अभी तो आपको समकोण त्रिभुज का ये दिख रहा होगा, लेकिन यही जो है चतुर्थांश का त्रिज्या है। यही क्या है, चतुर्थांश का त्रिज्या है। ये त्रिज्या बराबर कितना मिल गया आपको, तो बीस रूट दो बोल सकते हैं इसको, बीस रूट दो इसका क्या हो गया, त्रिज्या हो गया। ये आप क्या कर सकते हैं, आ, समझ सकते हैं। अब त्रिज्या मिल गया तो हम आराम से जो है आगे इसका क्षेत्रफल वगैरह निकाल सकते हैं, यानी कि लिख सकते हैं अर्थात आर बराबर, इसी को आप त्रिज्या कह सकते हैं, इसी को आप त्रिज्या कह सकते हैं। त्रिज्या कितना, तो बीस रूट दो सी एम आप इसे त्रिज्या बोल सकते हैं। अब आपको जब त्रिज्या मिल गया तो आराम से आप चतुर्थांश का क्षेत्रफल भी क्या कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए हम चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, फिर वर्ग का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और फिर हम चतुर्थांश के क्षेत्रफल में से वर्ग का क्षेत्रफल घटा देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे इसीलिए चतुर्थांश का क्षेत्रफल बराबर चतुर्थांश, अब कौन सा चतुर्थांश नाम था वो भी दे देते हैं, चतुर्थांश ओ पी बी क्यू, चतुर्थांश ओ पी बी क्यू, चतुर्थांश ओ पी बी क्यू का क्षेत्रफल, चतुर्थांश ओ पी बी क्यू का क्षेत्रफल हमें निकालना है। चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर बट्टे चार। तो कीजिए यहाँ पर क्या होगा, पाई का मान क्वेश्चन में जो बोला था वही लेना है, तीन दशमलव एक चार, तीन दशमलव एक चार लेने के लिए बोला था तो हम वही लेंगे। यहाँ पर तीन दशमलव एक चार गुने आर स्क्वायर, तो आर अभी जस्ट निकाले हैं बीस रूट दो, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, बीस रूट दो का प्यारे बच्चों स्क्वायर करना होगा। नीचे में चार है तो चार लगा लीजिए। अब आप देखिए ऊपर में तीन दशमलव एक चार आपको मिल रहा है, फिर गुना है तो गुना होगा। कोष्ठ के अंदर देखिए ये बीस रूट चार सॉरी बीस रूट दो का स्क्वायर क्या होगा, देखिए ये स्क्वायर बीस पर भी जाएगा रूट दो पर भी जाएगा, तो बीस का स्क्वायर होगा प्यारे बच्चों चार सौ। आ फिर रूट दो का स्क्वायर जो दो का एस रूट दो का जो स्क्वायर है वो दो होगा, यानी कि आठ सौ हो जाएगा। तो वो तो हो गया आपका आठ सौ और बट्टे में कितना होगा, चार होगा। अब आप क्या कर सकते हैं आ, कि इसको भाग वगैरह यहाँ पर आप दे सकते हैं। क्या होगा, सीधी सीधी बात यहाँ पर समझिए। आप तीन दशमलव एक चार से गुना करेंगे पहले आठ सौ को, ठीक है। तो चलिए हम गुना कर देते हैं। आपको तीन दशमलव एक चार से, एक मिनट एक मिनट, तीन दशमलव एक चार से आपको क्या करना है, गुना करना है। तीन दशमलव एक चार से गुना कीजिएगा 800 को, 800 गुना किया तो आपको मिलेगा प्यारे बच्चों यहाँ पर बारह, पच्चीस सौ बारह। कितना मिलेगा? तो पच्चीस सौ बारह मिलेगा। और बट्टे में चार है, यानी कि चार से आपको क्या करना होगा, भाग देना होगा। फिर आप इसको क्या करेंगे, भाग करेंगे चार से, तो छः सौ अट्ठाईस मिलेगा। कितना मिलेगा? छः सौ अट्ठाईस। ये भाग दे लीजिएगा, भाग तो आप लोग इतना आराम से बना सकते हैं। इतना सी एम स्क्वायर चतुर्थांश का क्षेत्रफल मिला। अब चतुर्थांश का क्षेत्रफल मिल गया तो हम वर्ग का क्षेत्रफल निकालेंगे, जो कि बिल्कुल ही क्या है, आसान है। यहाँ पर ये जो वर्ग है इसका भुजा बीस सी एम है, तो आप लोग वर्ग A B C O, A B C D नहीं, ए बी सी ओ देख सकते हैं, या फिर ओ ए बी सी, वर्ग ओ ए बी सी का आप क्या करेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे, लिखेंगे। आ, अब अब वर्ग ओ ए बी सी का क्षेत्रफल, ओ ए बी सी का हम क्या निकालने वाले हैं, क्षेत्रफल निकालने वाले हैं। तो क्षेत्रफल निकालने का सूत्र क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल होता है प्यारे बच्चों भुजा स्क्वायर। क्या होता है, भुजा स्क्वायर होता है। तो भुजा कितना था वर्ग का, बीस, बीस का करेंगे स्क्वायर, बीस को का जो स्क्वायर है वो हो जाएगा प्यारे बच्चों आपका चार सौ, यानी कि चार सौ सी एम स्क्वायर, चार सौ सी एम स्क्वायर आपका वर्ग का क्षेत्रफल मिल गया। इसीलिए अब आपको छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए चतुर्थांश के क्षेत्रफल में से वर्ग का क्षेत्रफल घटाना होगा। तो हम यहाँ पर डायरेक्ट घटा ही देते हैं, एक मिनट देखो, एक मिनट यहाँ लिखेंगे, इसीलिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो बताइए आप, छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करना होगा, चतुर्थांश का क्षेत्रफल और माइनस वर्ग का क्षेत्रफल। तो लिख ही देते हैं, चतुर्थांश कौन था भाई, तो चतुर्थांश था आपका O P B Q, O P B Q था। तो चतुर्थांश ओ पी बी क्यू का क्षेत्रफल, बी क्यू का क्षेत्रफल और इसमें से माइनस करना है वर्ग, कौन चीज, तो ओ ए बी सी का क्षेत्रफल, ओ ए बी सी का हमें क्या करना है, निकालना है क्षेत्रफल। तो बताइए क्या होगा यहाँ पर, चतुर्थांश का क्षेत्रफल अभी आप लोग जस्ट निकाले हैं 628 और वर्ग का क्षेत्रफल निकाले हैं 400। तो यहाँ पर हमें 628 माइनस 400 करना होगा, तो 228 आपका बिल्कुल फाइनल आंसर हो जाएगा। 228 सी एम में था सब कुछ, तो आपको आंसर क्या करना है, सी एम स्क्वायर में ही लिखना है। तो इस तरह से आपने तेरह नंबर क्वेश्चन भी बना लिया। चौदह नंबर क्वेश्चन बेहद बेहद आसान है, देखिएगा क्या पूछ रहा है चौदह नंबर क्वेश्चन में। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि ए बी और सी डी केंद्र ओ वाले आ, ओ तथा त्रिज्या इक्कीस और सात सी एम वाले दो संकेंद्रीय वृत्तों के क्रमशः दो चाप हैं। यानी कि ये ए बी जो है ये चाप है और ये सी डी भी जो है वो चाप है। किसका, तो इक्कीस सी एम और सात सी एम त्रिज्या संकेंद्रीय वृत्तों के दो चाप है। इस दोनों का केंद्र एक ही है, देख सकते हैं यही केंद्र है, और इसका त्रिज्या है सात सी एम और इसका त्रिज्या आप देख सकते हैं क्वेश्चन में इक्कीस सी एम जो है दिया गया है। और यहाँ पर कोण भी दे दिया है, कोण ओ जो है वो तीस डिग्री है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कोण ओ भी क्वेश्चन में तीस डिग्री दिखाया गया है। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बहुत खूब, बहुत सिंपल। आपको इस वाले भाग का क्षेत्रफल क्या करना है, निकालना है। अगर आप ध्यान से देखिएगा तो जो इक्कीस सी एम त्रिज्या वाला है ना, ये चतुर्थांश है एक तरह से। ये क्या है, चतुर्थांश है। ये क्या दिख रहा है आपको, चतुर्थांश। तो ये बड़ा चतुर्थांश है इक्कीस सी एम त्रिज्या वाला, और छोटा चतुर्थांश देख लीजिए आप यहाँ से, ये है आपका छोटा चतुर्थांश दिख रहा है सात सी एम त्रिज्या वाला। तो हम करेंगे क्या, इक्कीस सी एम त्रिज्या वाले चतुर्थांश में से सात सी एम त्रिज्या वाले चतुर्थांश का क्षेत्रफल घटा देंगे तो ये आपका क्षेत्रफल बच जाएगा। बस यही करेंगे और कुछ इसमें करना है नहीं। क्या दिया है नहीं दिया है वो भी लिखना नहीं है क्योंकि वो फिगर में दे रखा है पहले से ही। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर डायरेक्ट हम छायांकित भाग का क्षेत्रफल लिख देंगे। लिखेंगे, हाँ बिल्कुल ठीक है, लिखेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर, ये बराबर का साइन हम क्या करते हैं आ, यहाँ लिख देते हैं, लेकिन आप काम इधर से ही करेंगे। देखिए हम क्या करेंगे, तो जो आपका त्रिज्यखंड है, ये त्रिज्यखंड के फार्मूला से ही क्या बनेगा, त्रिज्यखंड ओ ए बी, ये एक बड़ा वाला त्रिज्यखंड है। इस त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल में से त्रिज्यखंड ओ सी डी का क्षेत्रफल घटाएंगे। तो चलिए लिखेंगे त्रिज्यखंड, यहाँ से लिखते हैं।
त्रिज्यखंड कौन चीज़, तो पहले तो बड़ा वाला यानी कि ओ ए बी का क्षेत्रफल, ओ ए बी का क्षेत्रफल, और इसमें से घटाना छोटा वाला यानी कि त्रिज्यखंड, त्रिज्य खंड किसका, तो त्रिज्यखंड आपको ओ सी डी, त्रिज्यखंड ओ सी डी, ओ सी डी का क्षेत्रफल आपको क्या करना है, घटाना। त्रिज्यखंड ओ सी डी का क्षेत्रफल आपको इसमें से क्या कर देना, घटा देना है। तो अब यहाँ से आप लोग जो है समझना शुरू कीजिए। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र प्यारे बच्चों थीटा बट्टा तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर होता है। तो इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे तो थीटा बट्टा तीन सौ साठ और गुने पाई आर स्क्वायर करेंगे, पाई और बड़ा आर स्क्वायर करते हैं क्योंकि ये बड़ा वाला त्रिज्यखंड का इक्कीस सी एम त्रिज्या है। एंड इसमें भी वही होगा, थीटा बट्टा तीन सौ साठ, थीटा बट्टा तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ पर छोटा आर स्क्वायर हम लिखते हैं। अब आप एक काम कीजिए कि थीटा बट्टा तीन सौ साठ और पाई आर आप कॉमन भी ले सकते हैं, लेकिन मत लीजिए, चलिए हटाए, कोई दिक्कत नहीं है। थीटा का मान आप देख लीजिए क्वेश्चन में तीस डिग्री है, देख सकते हैं थीटा का मान तीस डिग्री है, तो हम यहाँ पर तीस डिग्री लिख देंगे ऊपर में। थीटा का मान कितना लिखेंगे, तीस डिग्री, बट्टे में तीन सौ साठ है तो तीन सौ साठ लिखेंगे, गुने पाई का मान कहीं कुछ नहीं बोला गया है तो हम बाईस बट्टा सात लिखेंगे और नी और आर स्क्वायर करना है। आर कितना है भाई, इक्कीस है, तो इसका होगा इक्कीस गुने इक्कीस, फिर बीच में माइनस है तो माइनस लिख लीजिए, थीटा फिर तीस बट्टा तीन सौ साठ होगा, तीन सौ साठ होगा और गुने पाई का मान होगा आपका बाईस बट्टा सात and R square. R square क्या होगा, आर यहाँ पर सात है, छोटा आर का मान सात है, तो सात गुने क्या करेंगे, सात लिख देंगे। अब जहाँ कटने उठने वाला है सो काट दीजिए, सात तिया इक्कीस कटा, अब एक जीरो से एक जीरो क्या होगा, कट जाएगा। तीन से छत्तीस को भाग दीजिएगा, तीन का तीन, तीन दूना छः, यानी कि बारह तिया छत्तीस। फिर इस तीन से बारह को भाग कीजिएगा तो चार मिलेगा, चार मिला। और अब आप काट सकते हैं एक बार और, चार का आधा दो एंड इधर जो है ना बाईस का आधा जो है मिलेगा ग्यारह, बाईस का आधा कितना मिलेगा, ग्यारह मिलेगा। अब आप नहीं काट सकते हैं, अब आप ज़्यादा कटेगा भी नहीं। वही काम आप इधर भी कर लीजिए, एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, तीन से छत्तीस को भाग दीजिएगा तो बारह तिया छत्तीस। फिर आप एक सात से एक सात काट सकते हैं, बारह का आधा होगा छः, ये जो बारह आपको दिख रहा है इसका आधा छः और बाईस का आधा हो जाएगा आपका ग्यारह। अब आप देख लीजिए कि बाएं साइड क्या बच रहा है, दाहिने साइड क्या बच रहा है। तो हम अगले पेज पर ये सब कारनामा करेंगे। इधर आइए, देखिए क्या होगा, सिंपल सिंपल बात है। यहाँ देखिए ऊपर में ग्यारह और इक्कीस बच रहा है, ग्यारह और इक्कीस आपको बच रहा है। इक्कीस को ग्यारह से गुना करेंगे तो कितना होगा बताइए। इक्कीस को ग्यारह से गुना कीजिएगा तो दो सौ इकतीस होगा शायद, इक्कीस इक्कीस, हाँ बिल्कुल दो सौ इकतीस हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो ऊपर में बचा ग्यारह और इक्कीस उसको गुना कर देंगे और नीचे में केवल दो, तो दो सौ इकतीस बट्टा दो होगा। इसमें कोई दिक्कत है आपको? कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर दो सौ इकतीस बट्टा दो और इसमें से माइनस करना है, क्या माइनस करना है, इधर देखिए, इधर ऊपर में ग्यारह और सात बच रहा है तो सतहत्तर बट्टे क्या होगा, छः होगा। ग्यारह सत्ते सतहत्तर और बट्टे में छः, तो सतहत्तर बट्टे छः लिख देंगे हम, सतहत्तर बट्टे में क्या लिखेंगे, छः। अब क्या होगा समझिए, तो दो और छः का एलसीएम क्या होगा सर, तो सीधी सीधी बात है, हाँ दो तिया छः यानी कि तीन मिलेगा आपको एलसीएम। कितना मिलेगा, एक मिनट, दो से लगाइएगा, दो एक का दो, दो तिया छः, तो तीन दूना छः होगा एलसीएम, ना कि तीन होगा। कितना होगा, ये छः होगा, दो तिया छः, तीन होगा एलसीएम यहाँ पर आपका। तो आप यहाँ पर एलसीएम क्या कर लेंगे, छः लिख लेंगे। दो से छः में भाग देंगे, कितना होगा, दो से छः में भाग दीजिएगा तो तीन, तीन को दो सौ इकतीस से गुना कीजिएगा तो यहाँ पर जो <clears throat> आपको मिलने वाला है वो तीन दूना, सीधे समझिए कि तीन एक का तीन, तीन तिया नौ और तीन दूना छः, माइनस है तो माइनस, छः एक का छः और उसमें सतहत्तर को एक से गुना कीजिएगा तो सतहत्तर होगा। एंड फिर अब आप इसमें से सतहत्तर घटाइए, तो सतहत्तर घटाइएगा, तिरानवे में से सतहत्तर घटाइएगा तो मिलेगा आठ, क्योंकि आठ सात पंद्रह, एक मिनट, तेरह में से सात जाएगा, हाँ बिल्कुल ठीक ही है, तेरह सात अठारह बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर आप हाँ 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 देखिए ती दो तिया छः, तीन एक, तीन का तीन, तीन तिया नौ और तीन दूना छः आपका आ रहा है। तो आप अगर इसमें से घटाते हैं तो मेरे साथ यहाँ पर तो छः आएगा। एंड यहाँ पर आपका आठ में से सात घटाइएगा तो आपको एक मिलने वाला है, बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पर आपको मिलेगा छः, और ठीक है ये कट जाएगा फिर, चाहिए चलिए ठीक ही है। आप क्या करेंगे, घटाएंगे तो ऊपर में जो मिला वो छः सौ सोलह मिला, नीचे में आप छः से इसको भाग करेंगे, भाग करिएगा तो क्या होगा देखिएगा, इसका आधा तीन होगा और इसका आधा तीन सौ आठ होगा। तीन सौ आठ दूना आप जानते हैं छः सौ कितना होता है, सोलह होता है। तो इसी कारण से यहाँ पर आपको इससे जब आप भाग करने जाइएगा तो आपको यही वैल्यू क्या होगा, मिलेगा। तो सिंपल सी बात है, अब आपका सीधा सीधा आंसर ही आ चुका है। ऊपर में होगा तीन सौ आठ, बट्टे में होगा तीन, इतना सी एम स्क्वायर ये आपका फाइनल आंसर होगा। तो इस तरह से आप इसका आंसर जो है प्राप्त कर सकते हैं एक ही बारी में, आपको ज़्यादा यहाँ पर भाग दौड़ नहीं करना पड़ेगा। बढ़ेंगे आगे हम लोग अगले पंद्रह नंबर क्वेश्चन को देखिएगा। ये क्वेश्चन हल्का ध्यान से देखिएगा, नहीं तो आप पिछल सकते हैं, तो इसीलिए पूरा जो है फोकस कीजिएगा समझने पर। देखते हैं क्या है नहीं है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो है वो पूछ रहा है कि आकृति बारह दशमलव तैंतीस में, यही है भाई साहब आकृति बारह दशमलव तीन तीन, ए बी सी त्रिज्या चौदह सी एम वाले एक वृत्त का चतुर्थांश है। ये ए बी सी जो है, ये जो दिखाई दे रहा है, ये ऐसे घुमा करके जो आया है, ये है चतुर्थांश। ये क्या है, चतुर्थांश है, ठीक है। तथा बी सी को व्यास मानकर एक अर्धवृत्त खींचा गया है। ये जो है ना, इसको व्यास मान करके एक अर्धवृत्त खींचा गया ऐसा, ये अर्धवृत्त क्या किया गया है, खींचा गया है। तो आपको छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। किस वाले भाग का, तो इस वाले भाग का आपको क्षेत्रफल क्या करना है, ज्ञात करना है। आइए समझने का कोशिश कीजिएगा, आराम से समझ में आएगा कि कैसे इसका क्षेत्रफल हम ज्ञात कर सकते हैं। देखिए सबसे पहली बात तो ये बोला कि बीसी को व्यास मान करके हम एक अर्धवृत्त खींचे हैं, यानी कि बीसी जो है ये व्यास है इस वाले अर्धवृत्त का। तो हम क्या करेंगे, देखिए अर्धवृत्त का व्यास निकालेंगे और इस चतुर्थांश का भी व्यास निकालेंगे और फिर इस त्रिभुज का भी व्यास, सॉरी क्षेत्रफल, क्षेत्रफल अर्धवृत्त का पहले क्षेत्रफल निकालिए, पहले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, फिर इस त्रिभुज का क्षेत्रफल और एक तीसरा क्षेत्रफल आपको इस चतुर्थांश का भी निकालना पड़ेगा, और तब जाके देखिएगा कि कैसे हम काम कर पाएंगे। तो सीधी सीधी बात है, मान लीजिए बीसी अगर अर्धवृत्त का, ये वाला जो अर्धवृत्त बन रहा है, आधा वृत्त जो बना हुआ है, इस अर्धवृत्त का अगर बीसी व्यास है, क्वेश्चन में बोला है, तो इसके बीच में इसका क्या होगा, केंद्र कहलाएगा। तो मान लीजिए ये इसका केंद्र है, वो जो है वो हमने मान लिया कि इसका केंद्र है।
और यहाँ पर एक बिंदु हम कुछ भी क्यू दे देते हैं, मान लीजिए एक बिंदु हमने यहाँ पर क्या दे दिया, क्यू। ये क्यू बिंदु हमें इसलिए देना पड़ रहा है ताकि हम डिफाइन कर सके कि ए बी क्यू सी एक अलग चतुर्थांश है। और यहाँ पर कुछ एक बिंदु हम दे देते हैं, इसका मान लीजिए हमने नाम पी दे दिया। अब पी क्यों दे रहे हैं, ताकि हमें पता चले कि बी पी सी ओ एक अर्धवृत्त है, ठीक है। ये सब डिफाइन करने के लिए हम दे दिया। अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम देख रहे हैं कि ए बी सी का जो है त्रिज्या आपको दिया गया है इस क्वेश्चन में, यानी कि ये चौदह सी एम है। ये जो है ना, ये ए से जो सी जा रहा है वो त्रिज्य खंड का त्रिज्या है। त्रिज्य खंड का क्या है, त्रिज्या है। आप बिल्कुल जो है इस तरीका से समझ सकते हैं। तो ये त्रिज्या है, यानी कि ये चौदह सी एम है। ये कितना सी एम है, चौदह सी एम। ये सी से लेकर के ए तक, सी से लेकर के क्या है प्यारे बच्चों, चौदह सी एम है। उसी तरीका से जो ए बी है ना, ये भी चौदह सी एम होगा, क्योंकि ये भी केंद्र से परिधि तक जा रहा है, तो ये भी यहाँ पर चौदह सी एम होगा। ये क्या होगा, चौदह सी एम यहाँ पर आपका ये भी जो है होगा। अब एक बात आगे आप समझिए, अगर मैं इसका ये वाला भाग निकालना चाहूँ तो आराम से निकाल सकता हूँ, क्योंकि ये बन रहा है समकोण त्रिभुज। क्या बन रहा है, समकोण त्रिभुज बन रहा है। तो समकोण त्रिभुज है, इसमें आधार और ऊंचाई है, तो ये कर्ण कहलाएगा। बीसी क्या कहलाएगा, कर्ण। और बीसी निकाल लेने के बाद हम क्या करेंगे, आराम से जो अर्धवृत्त दिख रहा है इसका हम त्रिज्या बोल देंगे। अर्धवृत्त का त्रिज्या आराम से निकालेंगे, उसका आधा करके, उसका आधा करके क्या करेंगे, अर्धवृत्त का त्रिज्या हम पता कर लेंगे। तो हम सबसे पहले इस वाले त्रिभुज में बीसी निकालना चाहते हैं। इस वाले त्रिभुज में क्या करना चाहते हैं, बीसी निकालना चाहते हैं। चलिए हल करते हैं, समझने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे समकोण त्रिभुज एबीसी में, लिखेंगे समकोण त्रिभुज एबीसी में हम क्या करना चाहते हैं, तो हम बीसी निकालना चाहते हैं। बीसी क्या है, कर्ण है। तो कर्ण बराबर फार्मूला क्या होता है, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर। तो लंब कौन है भाई साहब, ए बी है, तो ए बी का स्क्वायर होगा और जो आधार, आधार है ए सी, तो यहाँ पर आपका ए सी का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। अब आप बी सी यहाँ पर आराम से निकाल सकते हैं, क्योंकि ए बी और ए सी पता है। ए बी प्यारे बच्चों चौदह सी एम है, तो चौदह का हम करेंगे स्क्वायर, और प्लस ए सी भी चौदह है, क्वेश्चन में देख सकते हैं, तो ये भी स्क्वायर किया जाएगा। तो यहाँ पर आपको बी सी कितना मिलेगा, चौदह का स्क्वायर बताइए, एक सौ छियानवे होता है, तो एक मिनट, चौदह प्लस चौदह, A square plus B square है, आ, तो कर भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पर चौदह का स्क्वायर कितना होगा, एक सौ छियानवे, फिर इसका भी क्या होगा, एक सौ छियानवे होगा। एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे को पहले आप जोड़िए, जोड़िएगा तो क्या मिलेगा उस, देखिए हम, हम बताना चाहते हैं आपको पूरे डिटेल में सब चीज़ें करके दिखाना चाहते हैं, तो बताइए आप जोड़िएगा तो छः छः बारह का दो होगा, हासिल एक होगा, नौ नौ अठारह और एक उन्नीस का आपका नौ हो जाएगा, हासिल एक होगा, और एक एक दो एक तीन होगा, तीन सौ बिरानवे हुआ। अब क्या करेंगे, तो सीधी सीधी बात है, आप बीसी का सूत्र आराम से यहाँ पर पता कर सकते हैं। आप बीसी का मान कितना होगा बता सकते हैं। तीन सौ बिरानवे जो आपको मिल रहा है, इसमें दो से भाग लगाइए, दो से भाग लगाइएगा तो ये फिर से एक सौ छियानवे हो जाएगा। फिर आप इसमें दो से भाग लगाइए, दो से भाग लगाइएगा तो नौ दूना अठारह और आठ दूना सोलह, यानी कि अंठानवे हो गया। फिर दो से लगाइए तो आप जानते हैं अड़तालीस दूना जो है या फिर हाँ उनचास दूना आपका अंठानवे होगा, तो यहाँ पर आपको कितना मिल गया, उनचास मिल गया। फिर आप सात से लगा दीजिए, सात सत्ते उनचास, यानी कि आप देख पा रहे हैं कि इसको हम क्या लिख सकते हैं, तो इसको लिख सकते हैं दो है तीन बार तो एक दो तीन, और फिर सात है दो बार तो हम सात लिख सकते हैं। इस डबल दो में से एक दो बाहर और इस डबल सात में से एक सात क्या होगा, बाहर होगा। तो सीधी सीधी बात है, यहाँ पर आप बोल सकते हैं क्या, सो देखने का कोशिश कीजिए। देखिए डबल दो में से एक दो बाहर हुआ, डबल सात में से एक सात बाहर हुआ, कोष्ठ में दो है तो दो लिखेंगे। अब आपको यहाँ पर बीसी का एक्यूरेट वैल्यू मिल गया, सात दूना चौदह रूट दो, क्या मिला, तो चौदह रूट दो सी एम, चौदह रूट दो सी एम यहाँ पर बीसी मिला। अब अगर बीसी मिल चुका है आपको तो ये सब रफ में कीजिएगा, ये सब यहाँ नहीं, ये सब रफ में करेंगे, हम आपको सामने में कर दिए हैं लेकिन रफ में करेंगे आप लोग। अगर आपको बीसी मिल गया तो आप ओ बी, ये क्या है, ये त्रिज्या है, उस वाले अर्धवृत्त का ये त्रिज्या है, तो हम त्रिज्या आराम से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो चलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर अब लिखेंगे ये किसका त्रिज्या होगा, तो अर्धवृत्त बी ओ सी पी का हम पहले त्रिज्या क्या करेंगे, निकालेंगे। तो चलिए लिखेंगे, अगर आपको बी सी मिल चुका है तो लिखिएगा इसीलिए अर्धवृत्त अर्ध वृत्त, अर्धवृत्त B O P C, B O, हाँ बी ओ पी सी मत बोलिए, बी ओ सी पी बोलिए, ठीक है, B O C P, B O C P, B O C P का क्षेत्र, क्षेत्रफल नहीं त्रिज्या, बी ओ सी पी का हम निकालना चाहते हैं त्रिज्या, और इसका त्रिज्या हम यहाँ पर इसको मानते हैं ओ से बी को, और ओ से सी भी त्रिज्या है तो ओ से बी ही लिखते हैं, ओ बी लिखते हैं, या फिर ओ सी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ओ से सी आप चाहिएगा तो ओ सी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम ओ सी ही लिख देते हैं। ओ सी क्या है, त्रिज्या है। तो त्रिज्या निकालने के लिए आपको बी सी को दो से भाग देना होगा, बी सी को दो से क्या करना होगा, भाग देना होगा, तो दे दीजिए भाग। बी सी अभी जस्ट आप निकाले हैं चौदह रूट दो, तो चौदह रूट दो को दो से भाग देंगे, चौदह रूट दो को भाग दीजिएगा दो से, तो चौदह जो है ना वो हो जाएगा सात रूट दो, कितना होगा सात रूट दो सी एम आपका हो गया त्रिज्या। अब चूंकि आपको अर्धवृत्त का त्रिज्या मिल चुका है तो इसीलिए आप अर्धवृत्त का क्षेत्रफल निकाल लीजिए। तो लिखेंगे इसीलिए अर्धवृत्त, अर्धवृत्त किसका, तो अर्धवृत्त बी ओ सी पी का क्षेत्रफल, बी ओ सी पी का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त बी ओ सी पी का क्या निकालने वाले हैं, क्षेत्रफल निकालने वाले हैं। ये भाई साहब अर्धवृत्त है, तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल आप सभी जानते हैं पाई आर स्क्वायर बट्टे टू होता है, होता है। अब इसमें आप मान वगैरह रख के सॉल्व कर दीजिए। पाई का वैल्यू क्वेश्चन में एक बार देख लीजिए कि कितना यूज करने के लिए बोला गया है। तो आप देखेंगे यहाँ पर पाई का कोई भी मान क्वेश्चन में नहीं दिया गया है, तो आप हमेशा बाईस बट्टा सात ही लिखेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऊपर में लिखेंगे बाईस बट्टा सात, और जो त्रिज्या मिला है वो तो लिखेंगे ही लिखेंगे। आर का मान मिला है सात रूट दो, तो यहाँ पर सात रूट दो आर गुने सात रूट दो लिखेंगे। नीचे में आपको दो दिख रहा होगा, ये दो क्या कर लीजिए आप लिख लीजिए। एंड अब क्या होगा सो समझने का यहाँ पर आप कोशिश कीजिएगा। सीधा सीधा अगर हम इसको सॉल्व करने की बात करें, देखिए कट जाएगा अगर आप काटना चाहे तो दो, देखिए क्या होगा समझिए। आप यहाँ पर इस दो से इस बाईस को भाग कर सकते हैं, मिलेगा ग्यारह। कैसे भाग करेंगे, क्योंकि बट्टा के नीचे जो है ना वो ऊपर से ऊपर और नीचे से नीचे जो है कट सकता है। अब आपको जो भी बचा उसको गुना कर दीजिए। तो देखिए आपको बच क्या रहा है, ग्यारह गुने सात गुने सात बच रहा है, यानी कि ग्यारह गुने सात गुने सात, और ये रूट दो को रूट दो से गुना कीजिएगा तो ये मिलेगा दो। रूट दो को दो से गुना कीजिएगा कितना मिलेगा, दो मिलेगा। तो अब आप बताइए कि कितना यहाँ पर, आ बट्टे में सात, बट्टे में सात, एक काम करो, एक काम करो, यहाँ पर एक सात को आप काट सकते हैं। ये वाला जो सात दिख रहा है इस सात को हल्का बड़ा करके हम लिखते हैं, एक मिनट रुक जाओ, इस सात को भूलना नहीं है, ये सात आप लिख लीजिए पहले। ये वाला सात अगर आप यहाँ पर लिख लेते हैं तो आप सीधा बोलेंगे कि सर इस सात को तो हम काट सकते हैं, एक सात से एक सात कट गया, तो नीचे में एक सात हमें कम करना पड़ेगा। ये डबल सात नहीं हम लिखेंगे, केवल एक सात ही लिखेंगे, यानी कि बस इतना ही हमें क्या करना है, लिखना है। क्या है सो समझने का जो है यहाँ पर कोशिश कीजिएगा। ग्यारह गुने सात, तो ठीक है, रूट दो को रूट दो से गुना कीजिएगा तो दो होगा। अब आप इसको गुना कर लीजिए, ग्यारह सत्ते सतहत्तर होगा, सतहत्तर को दो से गुना कीजिएगा तो आपका होगा एक सौ चौवन। कितना होगा, एक सौ चौवन C M square. C M square आपको क्या मिल गया, एक सौ चौवन सी एम स्क्वायर आपको अर्धवृत्त का क्षेत्रफल मिला है। अब हम त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना चाहते हैं, ये वाला त्रिभुज ए बी सी, ये जो आपको त्रिभुज दिख रहा है ए बी सी, इसका क्षेत्रफल निकालना चाहते हैं तो आधार गुने ऊंचाई, एक बट्टा दो गुने आधार गुने ऊंचाई से हम निकाल लेंगे इसका क्षेत्रफल। तो लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल हम निकालना चाहते हैं, इसका सूत्र प्यारे बच्चों होता है एक बट्टा दो गुने आधार और गुने ऊंचाई। आधार गुने क्या होता है, ऊंचाई होता है। अब आप बताइए एक बट्टा दो तो एक बट्टा दो है, आधार चौदह था और ऊंचाई भी प्यारे बच्चों चौदह ही था, तो आप यहाँ से दो से अगर आप चौदह को भाग करते हैं, एक मिनट एक मिनट, ये दो जो था इस दो से अगर आप चौदह को भाग करते हैं, दो से चौदह को भाग करते हैं तो दो सत्ते चौदह मिलेगा और चौदह सत्ते अंठानवे, ये आपका अंठानवे सी एम स्क्वायर मिल गया त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर आपको मिल चुका है तो एक काम आप और कीजिए, ये जो चतुर्थांश दिख रहा है ए बी क्यू सी, ये वाला चतुर्थांश, इसका क्षेत्रफल आप क्या कीजिए पहले अब निकालिए। तो चलिए हम इस चतुर्थांश का क्या निकालने जा रहे हैं, क्षेत्रफल निकालने जा रहे हैं। तो आप लोग क्या कीजिएगा यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा। चलो देखते हैं इसका क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे। तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल त्रिज्या चौदह सी एम दिया है, तो क्षेत्रफल निकालना तो कोई बड़ी बात होगा नहीं। तो लिखेंगे एवं चतुर्थांश, आ, इस चतुर्थांश का नाम क्वेश्चन में सीधा ए बी सी दिया है। ए बी सी त्रिज्या चौदह सी एम वाले एक वृत्त का चतुर्थांश है। तो देखिए हम ए बी सी ना बोल करके ए बी क्यू सी बोलेंगे, क्योंकि क्यू हो करके ये हमारा जाएगा, ना कि पी हो करके, ठीक है। तो ए बी क्यू सी, ठीक है, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं ए सी क्यू बी, ये लिखेंगे, ठीक है। चतुर्थांश का क्षेत्रफल, चलो ठीक ही है, तो लिखेंगे, एक मिनट भाई, चतुर्थांश, चतुर्थांश कौन सा, तो ए बी और Q C, A B Q C का क्षेत्रफल। तो भाई साहब चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालने का फार्मूला कई बार डिस्कशन कर चुके हैं। वृत्त का क्षेत्रफल बट्टा चार, यानी कि पाई आर स्क्वायर बट्टे में क्या करेंगे, चार करेंगे। हल कीजिए, पाई का मान ऊपर बाईस बट्टा सात होगा और आर यानी कि त्रिज्या जो है इसका चौदह सी एम था, देख सकते हैं चौदह सी एम, तो हमें चौदह गुने चौदह लिखना होगा, चौदह गुने चौदह लिखना होगा और बट्टे में करेंगे चार, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ये चीज़ होगा वो कितना होगा, चार बट्टे में चार है तो हम चार लिखेंगे ही लिखेंगे। अब आप देखिए कि हम करेंगे क्या, सीधी सीधी बात है, अगर काटने का जहाँ तक बात है तो आप काट सकते हैं। देखिए सात दूना चौदह, दो से चार को भाग कीजिएगा दो, और फिर इस दो से बाईस को भाग कीजिएगा तो मिलेगा ग्यारह। अब देख लीजिए जो बचा वही आपका इसके लिए क्षेत्रफल होगा। तो यहाँ पर ग्यारह गुने चौदह बच रहा है, तो कितना होगा बताइए, ग्यारह गुने चौदह कीजिएगा तो चौदह का चौदह, चौदह का हासिल ये चार लिखेंगे हासिल एक, फिर चौदह का चौदह हासिल एक पंद्रह, यानी कि एक सौ चौवन मिल गया। एक सौ चौवन सी एम स्क्वायर, एक सौ चौवन सी एम स्क्वायर, ये यहाँ पर आपको चतुर्थांश ए बी क्यू सी का क्षेत्रफल मिल गया। अब आप छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या कीजिएगा, जरा यहाँ पर ध्यान से समझिए मेरे बातों को। हल्का एक बार इसको सेव कर लेते हैं ताकि फिर ये मिटे नहीं। एक मिनट टाइम दीजिएगा। आ जाओ भाई सब उग जाओ पहले, बस लास्ट ही क्वेश्चन है तो आप लोग समझिएगा ध्यान से। हम्म अब देखिए क्या होगा। अब आपको इस वाले भाग का क्या करना है, क्षेत्रफल निकालना है। इसके लिए हम करेंगे क्या, सो देखिए हम क्या करेंगे, जो आपका अर्धवृत्त है ये पूरा है अर्धवृत्त। अर्धवृत्त के क्षेत्रफल में हम इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो अर्धवृत्त के क्षेत्रफल में हमने त्रिभुज का क्षेत्रफल जोड़ दिया तो ये पूरा हो गया, ये पूरा फिगर आ गया। अब इस पूरा में से हम क्या करेंगे कि हमें तो केवल छायांकित भाग का ही क्षेत्रफल चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसमें से चतुर्थांश का क्षेत्रफल घटा देंगे। ये वाला जो चतुर्थांश है इसका क्षेत्रफल घटा देंगे तो ये वाला भाग आपको बच जाएगा। ओके, चलिए तो हम यही करते हैं, लिखेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर। अच्छा, पेज ही नहीं बचा, रुक जाओ, एक पेज ले लेते हैं, एक मिनट रुक जाइए। ठीक, तो लिखेंगे यहाँ पर इसीलिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर, तो देखिए कितना मिलेगा आपको छायांकित भाग का क्षेत्रफल। एक मिनट भाई साहब, तो लिखिएगा इसीलिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर, बताइए कितना होगा छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो हम क्या बोले थे, जो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल था उसमें जोड़िए आप त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो लिखेंगे अर्धवृत्त, अरे भाई साहब, अर्धवृत्त कौन, तो बी ओ सी पी था आपका, बी ओ सी पी का क्षेत्रफल, बी ओ सी पी का क्षेत्रफल, और प्लस में करेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी सी का करने वाले हैं हम क्षेत्रफल, ठीक है। एंड इसमें से घटाना पड़ेगा आपको, क्या घटाना पड़ेगा, तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो यहाँ पर लिख देते हैं चतुर्थांश, चतुर्थांश कौन सा था, तो ए सी क्यू बी आप बोल सकते हैं। ए, एक मिनट रुक जाओ, चतुर्थांश के बारे में क्या लिखे थे, चतुर्थांश ए बी क्यू सी लिखे थे, तो ए बी क्यू सी लिख देते हैं, ए बी क्यू सी का क्षेत्रफल, ए बी क्यू सी का हम यहाँ पर क्या करेंगे, क्षेत्रफल लिखेंगे। तो चलिए अब आप लोग यहाँ पर क्या करिए, बताने की कोशिश कीजिए। अर्धवृत्त का जो क्षेत्रफल है वो कितना निकाले थे आप लोग, तो एक सौ चौवन निकाले थे। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल जो एक सौ चौवन है वो लिखेंगे, फिर त्रिभुज का क्षेत्रफल अंठानवे और फिर एक सौ चौवन। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन था, इसमें जोड़ेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल जो कि अंठानवे था और इसमें से घटाएंगे चतुर्थांश का क्षेत्रफल जो कि एक सौ चौवन है। चतुर्थांश का क्षेत्रफल भी क्या है, एक सौ चौवन सी एम स्क्वायर है। तो यहाँ पर एक सौ चौवन हम क्या करेंगे, घटाएंगे। तो देखिएगा फाइनली आंसर कितना होगा, तो एक सौ चौवन माइनस एक सौ चौवन, ये, ये ख़त्म, तो बच क्या गया आपके पास अंठानवे। तो ये अंठानवे सी एम स्क्वायर, अंठानवे सी एम स्क्वायर फाइनल आपका आंसर हो गया छायांकित भाग के लिए। तो हल्का आपको लंबा करना पड़ा है, बट ऐसे कीजिएगा तो कभी भी आपको कोई दिक्कत जो है नहीं आएगा। और ये लास्ट क्वेश्चन आज के क्लास का है, और कई बार लोग इसको क्लिष्ट भी समझते हैं, लेकिन है तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन। समझने का कोशिश कीजिएगा कि क्या होगा इस क्वेश्चन में, नहीं होगा। आपको बोला है कि बारह दशमलव चौंतीस जो कि यही फिगर है, छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये जो बीच में डिजाइन बना हुआ है इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है, जो आठ सेम त्रिज्या वाले दो वृत्तों के चतुर्थांशों के बीच उभयनिष्ठ हैं। यानी कि एक जो आपका चतुर्थांश है वो ये है, देख लीजिए जो मैं बता रहा हूँ आपको, ऐसे गया है एंड ऐसे आया है, ये एक चतुर्थांश है मान लीजिए, ठीक है। और दूसरा चतुर्थांश क्या है, तो दूसरा चतुर्थांश आप देखेंगे तो ये है, दूसरा चतुर्थांश ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये है दूसरा चतुर्थांश, ठीक है। तो बताइए, आप ही बताइए कि ये डिजाइन जो है वो दोनों चतुर्थांश में आ रहा है कि नहीं। बोलेंगे यस सर, तो दोनों चतुर्थांश में ये दिख रहा है, <clears throat> तो दोनों चतुर्थांश में दिख रहा है, इसीलिए तो बोला है कि चतुर्थांश के बीच उभयनिष्ठ है। उभयनिष्ठ मतलब जो दोनों में हो, तो ये डिजाइन दोनों चतुर्थांश में है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, अब आप समझने का कोशिश कीजिएगा। हम क्या करते हैं, ये इसका नाम वगैरह कुछ दे देते हैं। मान लीजिए ये ए है, ये आपका बी मान लीजिए, ये सी और ये आप डी मान लीजिए, ठीक है। तो ए बी डी ये एक चतुर्थांश होगा, लेकिन यहाँ पर हम नाम दे देते हैं क्यू, एक बिंदु दे देते हैं ताकि आपको डिफाइन करने में अच्छा हो। तो एक चतुर्थांश क्या बनेगा, ए बी क्यू डी, ये एक चतुर्थांश हुआ। और दूसरा चतुर्थांश को डिफाइन करने के लिए यहाँ भी एक बिंदु हम दे देते हैं, इसका कुछ भी नाम बताइए, तो क्यू दिए हैं तो इसका पी दे देते हैं, पी क्यू अच्छा रहेगा।
अब क्या होगा, सी डी पी बी या सी बी पी डी, ये दूसरा चतुर्थांश हो जाएगा। अब आपको छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या करना है, निकालना है। चतुर्थांश का जो यहाँ पर आप देख रहे हैं वो क्षेत्रफल निकालना बहुत ही आसान है, क्योंकि आपको थीटा भी पता है और त्रिज्या भी पता है। ये त्रिज्या है, ये चतुर्थांश का क्या है, त्रिज्या है, और ये त्रिज्या के साथ साथ इस वर्ग का भुजा भी है। वर्ग का क्या है, भुजा भी है। जरा आप ध्यान दीजिए अब मेरे बातों पर। आप देख पा रहे हैं कि ये एक वर्ग बना रहा है कि नहीं। इस वर्ग का नाम ए बी सी डी आप बोल सकते हैं। आ, वर्ग का भुजा आठ सी एम आठ सी एम चारों साइड दिख रहा है, और ये आठ सी एम ही चतुर्थांश का त्रिज्या भी है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले वर्ग का क्षेत्रफल निकालेंगे। वर्ग का क्षेत्रफल तो जब हम लोग हल करने के लिए जाएंगे तो क्या करेंगे, सबसे पहले वर्ग का क्षेत्रफल निकालेंगे। लिखेंगे वर्ग A B C D, A B C D का क्षेत्रफल। वर्ग ए बी सी डी का हम क्या निकालना चाहते हैं, क्षेत्रफल। तो वर्ग का क्षेत्रफल प्यारे बच्चों होता है भुजा स्क्वायर। तो क्या होगा, भुजा आठ है तो आठ का स्क्वायर हो जाएगा, और आठ का स्क्वायर सब जानते हैं चौंसठ होता है, तो चौंसठ सी एम स्क्वायर वर्ग का क्षेत्रफल मिल गया। वर्ग का क्षेत्रफल निकालने के बाद आप दोनों त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालिए। तो सबसे पहले हम A B Q D, A B Q D त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालते हैं। तो लिखेंगे त्रिज्यखंड, त्रिज्य खंड A B Q D, A B Q D का क्षेत्रफल। ए बी क्यू डी का हम क्या निकालने वाले हैं, क्षेत्रफल निकालने वाले हैं। तो बताइए त्रिज्यखंड ए बी क्यू डी का जो क्षेत्रफल है, त्रिज्यखंड तो त्रिज्यखंड है, इसका क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है थीटा बट्टा तीन सौ साठ, थीटा बट्टा तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर. तो पाई आर स्क्वायर सूत्र लिख दिया हमने, मान बैठाइए। थीटा का मान देख सकते हैं कि नब्बे डिग्री दिया है, तो नब्बे बट्टा यहाँ पर कितना होगा, तीन सौ साठ होगा। पाई का मान क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला है तो आप बाईस बट्टा सात लिख लीजिए। त्रिज्या है आठ सी एम, तो आठ गुने यहाँ पर आपको आठ करना होगा। अब जहाँ तक जो काट सकते हैं आप काटने का क्या कीजिए, कोशिश कीजिए। तो देखिए जीरो से जीरो कटा और नौ चौके छत्तीस कटा, कट गया नौ चौके छत्तीस, और चार दूना ये आठ कट जाएगा। इससे ज़्यादा आप यहाँ पर नहीं काट सकते हैं। तो आपको जो वैल्यू मिलेगा वो क्या मिलेगा, हम यहाँ पर लिख देते हैं। आप नीचे ही लिखिएगा, हम चलो लिख देते हैं यहाँ पर। देखिएगा बाईस को आठ से गुना कीजिए, फिर उसको दो से गुना कीजिए, तो बाईस दूना हो गया चौवालीस, और चौवालीस को आठ से गुना करिएगा तो चार अट्ठे बत्तीस का होगा दो हासिल तीन, और चार अट्ठे बत्तीस और तीन पैंतीस, यानी कि तीन सौ बावन मिल गया। और बट्टे में केवल सात बचा हुआ है तो ये बट्टे में सात लगा दीजिए। इतना सी एम स्क्वायर मिला क्या चीज़, तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल, ये इधर वाले चतुर्थांश का क्षेत्रफल। और एक चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना और बाकी है, उस चतुर्थांश का नाम क्या दे देंगे हम, तो सी डी पी बी, यानी कि ये वाला जो चतुर्थांश बन रहा है इसका क्षेत्रफल। तो लिखेंगे इसी प्रकार, इसी प्रकार चतुर्थांश बोलिए या त्रिज्यखंड बोलिए, दोनों बात बराबर ही है, त्रिज्यखंड ही बोलते हैं। त्रिज्यखंड, इसी प्रकार त्रिज्यखंड किसका क्षेत्रफल, तो त्रिज्यखंड जो C D P B, C D P B का क्षेत्रफल आप निकालना चाहते हैं तो ये त्रिज्यखंड है तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आप देखिए, मैं यहाँ पर बिना निकाले भी लिख सकता हूँ। क्यों लिख सकता हूँ, क्योंकि इस वाले त्रिज्यखंड का त्रिज्या आठ था और थीटा कोण था, तो तीन सौ बावन बट्टे सात आया, ठीक है। तो इस वाले त्रिज्यखंड का भी तो वही है सब कुछ, त्रिज्या भी आठ है और थीटा भी नब्बे डिग्री है, तो दोबारा निकालने की ज़रूरत नहीं है। हमने लिख भी दिया है कि इसी प्रकार से जब हम निकालेंगे तो आपको वही वैल्यू मिलेगा जो वैल्यू आपको पहले क्या हो चुका है, मिल चुका है। तो इसीलिए हम क्या कर देंगे, तो उस वैल्यू को ही लिख देंगे। यहाँ पर तीन सौ बावन था, तो सेम टू सेम उस वाले चतुर्थांश का भी क्षेत्रफल तीन सौ बावन ही होगा। आप निकालिएगा तो भी वही होगा, क्योंकि एक बार निकाल चुके हैं तो दोबारा निकालने की ज़रूरत नहीं है। तीन सौ बावन बट्टे सात ही लिख देंगे। क्या लिखेंगे, तीन सौ बावन बट्टे सात सी एम स्क्वायर। तीन सौ बावन बट्टे क्या करेंगे, सात सी एम स्क्वायर यहाँ पर आपका ये हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, अब छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या करेंगे, निकालेंगे। तो देखिएगा छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, ये जो आपका डिजाइन है इसका क्षेत्रफल कैसे निकलेगा। तो आप क्या कीजिए कि दोनों त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल जोड़ दीजिए और उसमें से वर्ग का क्षेत्रफल घटा दीजिए, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल आपको आराम से क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। तो चलिए लिखेंगे हम लोग, क्या लिखेंगे, इसीलिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल, इसीलिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करना होगा, तो दोनों त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल जोड़ना होगा, यानी कि लिखेंगे त्रिज्यखंड, कौन सा त्रिज्यखंड था एक, तो ए बी क्यू डी, त्रिज्यखंड ए बी क्यू डी का क्षेत्रफल, ए बी क्यू डी का क्षेत्रफल, और प्लस में करेंगे जो आपका दूसरा त्रिज्यखंड है वो आप देख सकते हैं कि C D P B, C D P B, तो लिखेंगे, एक मिनट एक मिनट, हाँ, प्लस में आपको त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड कौन सा, तो C D P B, C D P B का क्षेत्रफल लिखेंगे, सी डी पी बी का क्षेत्रफल हम यहाँ पर क्या करेंगे, लिखेंगे, और इसमें से घटाएंगे वर्ग का क्षेत्रफल, क्या बोलेंगे, वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल, वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल इसमें से प्यारे बच्चों क्या करें, घटाएंगे। तो चलिए अब प्रोसेस चालू कीजिए। त्रिज्यखंड ए बी क्यू है ये, हल्का इसको और अच्छा से कर देते हैं, एक minute, A B Q D, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, ए बी क्यू डी, बिल्कुल ठीक। तो यहाँ पर आपको क्यू लिख देना है, ये क्यू होगा, एंड दूसरा जो है वो सी डी पी बी है, सी डी पी बी, बिल्कुल ठीक है ये। अब दोनों का क्षेत्रफल आप लिखिए, तो दोनों का क्षेत्रफल अभी जस्ट आप लिखे भी थे, पहले वाले त्रिज्यखंड का तीन सौ बावन और बट्टे में आपका सात आया था, और प्लस दूसरे का भी वही आया था तीन सौ बावन और बट्टे में क्या सात, लेकिन माइनस करेंगे इसमें से वर्ग का क्षेत्रफल। तो वर्ग का क्षेत्रफल देख लीजिए कितना आया था आपको, चौंसठ आया था सर, देख सकते हैं यहाँ पर चौंसठ सी एम स्क्वायर। वर्ग का क्षेत्रफल यहाँ पर आपको चौंसठ आया था, तो हम क्या करेंगे इसमें से चौंसठ घटा देंगे, यानी कि चौंसठ बट्टा एक आप घटाइएगा, तो बस बट्टा का जोड़ घटाओ आपको आना चाहिए। सात सात एक का एलसीएम सात होगा, सात एक का सात, और तीन सौ बावन का तीन सौ बावन, फिर तीन सौ बावन का यहाँ भी तीन सौ बावन, माइनस है तो माइनस एक सत्ते सात, और सात से चौंसठ को गुना कीजिए, तो सात से चौंसठ को अगर आप गुना करते हैं तो सात अच्छा सात चौके होगा आपका अट्ठाईस, सात चौके ये अट्ठाईस का आठ होगा हासिल दो, और फिर सात छक बयालीस और दो आपका हो जाएगा चौवालीस। कितना होगा? चौवालीस। अब आप ऊपर क्या करेंगे, जोड़ घटाव करेंगे। तीन सौ बावन, तीन सौ बावन, ये सात सौ चार होगा। तीन सौ बावन, तीन सौ बावन कितना हो जाएगा? सात सौ चार। तो सात सौ चार आप लिख लीजिए और इसमें से घटाना होगा, फिर आपको हम एक ही बार कर देते हैं, दो बार करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ पर सीधी सीधी बात है, दो दो आपका चार होगा, पाँच पाँच दस का जीरो होगा, हासिल एक होगा, तीन तीन छः एक सात, ये सात सौ चार हुआ। इसमें से घटाइए चार सौ अड़तालीस, यहाँ पर चौदह में से आठ जाएगा तो छः होगा, ये बच गया आपका नौ में से चार जाएगा तो पाँच होगा, छः में से चार जाएगा तो दो होगा, यानी कि ऊपर हुआ दो सौ छप्पन, जब घटा दिए जोड़ दिए तो बट्टे में सात, इतना सी एम स्क्वायर ही फाइनल क्या होगा, आंसर होगा। ये क्षेत्रमिति का हल्का खूबी है, आपको जोड़ घटाव कुछ ज़्यादा करना होगा, बातें कम होती है, जोड़ घटाव इसमें क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो इस तरह से आपका यह चैप्टर जो है कंप्लीट हो गया। अगले क्लास में जस्ट हम लोग क्या करेंगे, इस चैप्टर के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे। थैंक यू सो मच आप सभी को सेशन में लास्ट तक बने रहने के लिए। आप लोग सेशन में अगर अंत तक बने हैं तो आप लोग जो है इस सेशन को शेयर भी कीजिएगा, अपने दोस्त मित्र भाई बहन के पास शेयर कीजिएगा, बताइएगा कि LGR Study पर इस तरह का क्लास जो है चल रहा है, जहां से आप हंड्रेड परसेंट सभी सब्जेक्ट का तैयारी कर सकते हैं। और इसमें आपको जितने भी प्यारे बच्चे अगर Lgr Study app डाउनलोड नहीं किए हैं तो ज़रूर ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक जो है मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Good bye, take care.